नमस्कार दोस्तों, तो आज हम जानेंगे albendazole के बारे में। ये एक Medicine है जो कि parasite इन्फेक्शन को या फिर Worms रिलेटेड इन्फेक्शन को ये ख़त्म करता है। तो जानना बहुत ही ज़रूरी है कि ये parasites हैं कौन-कौन, ये करता क्या है, या Worms कितने तरह के होते हैं और albendazole कितने तरह के Worms के इन्फेक्शन को ट्रीट करने में मदद कर सकता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं parasite से। तो बहुत ही सिंपल भाषा में समझने की कोशिश करते हैं कि parasite होता क्या है। तो ये एक ऐसा जीवाणु है, ठीक है, जो कि पौधों में भी हो सकता है, एनिमल में भी हो सकता है। ये क्या करते हैं कि शरीर के अंदर प्रवेश करते हैं और हमारे शरीर से वो अपने भोजन का प्रबंध करते हैं। मतलब वो जो है टोटली डिपेंडेंट होते हैं हमसे अपने फूड के रिक्वायरमेंट के लिए, और उस रिक्वायरमेंट को पूरा करने के चलते में हम बीमार पड़ते हैं, ठीक है। सो कभी-कभी क्या होता है कि parasite की वजह से हम बहुत ही सीरियस सीवियर बीमार पड़ जाते हैं। तो जो parasite है वो तीन तरह का होता है। पहला है Protozoa, सेकंड है Helminths जिसको हम Worms बोलते हैं, और आज का मेन टॉपिक ये यही है। और जो थर्ड वन है वो है Ectoparasite. तो बात कर लेते हैं Protozoa के बारे में। तो Protozoa ये भी एक parasite है जो कि मलेरिया काउज करता है, एवियन मलेरिया काउज करता है। सो आप इस पिक्चर में देख सकते हो और समझ सकते हैं। तो बात करते हैं Helminths के बारे में। ये एक तरह का Worm है जो कि नेकेड आई से विजिबल होता है। ये adult में अक्सर नेकेड आई से विजिबल हो जाता है। बहुत सारा इंटेस्टाइनल Worm है जो कि ट्रांसमिटेड होता है सॉइल से, या फिर जब सॉइल से ट्रांसमिटेड हो जाता है तो वो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक में इन्फेक्शन फैला सकता है, ठीक है। और ये जो है लगभग एक मिलीमीटर से लेके एक मीटर तक लंबा हो सकता है। बात करते हैं Ectoparasites की। एज फॉर एग्जांपल जो है वो टिक्स हो गया, माइट्स हो गया, लाइस हो गया, ऐसे कुछ parasites हैं जो कि स्किन के अंदर तो नहीं जाते हैं, बॉडी के अंदर नहीं जाते हैं, बट बॉडी के बाहर रहते हैं, ठीक है। जैसे कि फ्लीज भी होता है। और इनसे जो इन्फेक्शन होता है, means that the infection with an ectoparasite, इस टर्म को बोलते हैं एक्टोपैरासाइटोसिस। चलिए अब फाइनली बात करते हैं Worms के बारे में कि Worms कितने तरह के होते हैं। तो जो सबसे पहला है वो है Tapeworm. तो Tapeworm का जो लंबाई है वो कुछ मिलीमीटर से लेके मीटर तक हो सकता है, okay. And the tapeworm ये जो है वो डॉग से, पिग से, कैटल के टॉयलेट से या फिर जो फीकल है उससे फैल सकता है, और ये हमारे ओरल रूट से भी फैल सकता है, okay. So so the tapeworm infection may be confirm to the intestine और spread in the other areas.
That will cause organ and tissue damage. Okay, and एक स्टेप वॉर्म का जो एज है वो किसी भी होस्ट में अगर एक बार इंटर कर जाता है तो वो तीस साल तक, तीस साल तक वो रह सकता है। ये इसका जो है वो एज है। अब जो अगला है वो है Whipworm. इसका नाम Whipworm इस चलते पड़ा क्योंकि इसका जो शेप है वो चाबुक की तरह होता है, ठीक। ये निमाटोडा फाइलम से आता है और वैसे इसका साइंटिफिक नेम जो है वो ट्राइक्यूरिस है। और ये है सो इन्फेक्शन फैलाता है जब हम इन्फेक्टेड वाटर या इन्फेक्टेड फूड जब हम लेते हैं तो Whipworm का इन्फेक्शन जो है वो फैलता है हम में। तो अगला जो वॉर्म है वो उसको कहते हैं Flukes. तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो पेड़ के पत्तों के तरह होता है, ठीक है। तो और ये जो है जैसे पानी है तो पानी में बहुत ज़्यादा स्नेल्स है तो उसके इन्फेक्शन से भी ये फैलेगा। और अगर हम कोई भी भोजन बनाते हैं वो कुक्ड नहीं है, अनकुक्ड है, तो उससे भी ये Flukes का बीमारी फैलता है। तो अब हम बात करते हैं Hookworm के बारे में। तो Hookworm इसका भी जो नाम है वो इसके स्ट्रक्चर के अनुसार ही दिया गया है। तो इसका फ्रंट एंड और जो बैक एंड है वो हुक लाइक स्ट्रक्चर का होता है, इस वजह से इसे Hookworm बोलते हैं। ओके, सो जब हम, जब कभी भी हम ग्राउंड पे पैदल चलते हैं विदाउट एनी स्लीपर, तो क्या होता है कि जो पेड़ से जो गिरता है Hookworm का लार्वा वो हमारे पैरों में सट जाता है और वो क्या करता है हमारे पैर के पैर के हिस्से से हमारे बॉडी में प्रवेश करता है, ठीक है। और बॉडी के ज़रिए वो तब हमारे इंटेस्टाइन में पहुंचता है जब हम कफिंग करते हैं। जब हम कफिंग किए तो उस टाइम में क्या होता है कि वो रिस्पायरेटरी सिस्टम में प्रवेश करता है और वहाँ से वो जो है सो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन काउज करता है हमारे इंटेस्टाइन में प्रवेश करके। तो ये इसका जो सफ़र है वो काफ़ी लंबा है। तो अब हम बात कर लेते हैं Threadworm के बारे में। तो Threadworm इसका भी नाम इसके स्ट्रक्चर के आधार पर ही रखा गया है क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर है वो थ्रेड लाइक है, धागे की तरह है। ओके, जब कभी भी हमें Threadworm का इन्फेक्शन होता है तो चार से आठ सप्ताह के दौरान ये क्या करता है कि मल द्वार पे वो अंडे देना शुरू करता है, ठीक है। और उस अंडे देने से जितना ये अंडा देगा वहाँ पे, ठीक है, उसके ज़रिए क्या होगा, उसके इन्फेक्शन से जो है ईचिंग होगा उस एरिया में। और ये ईचिंग जो है वो मोस्टली रात के समय होता है। और एक्चुअल में देखा जाए तो ये जो Threadworm का इन्फेक्शन है ये भी इन्फेक्टेड फूड या इन्फेक्टेड वाटर जो हम लेते हैं उसी के ज़रिए ये होता है। इस पिक्चर में आप इसके साइकिल को बहुत ही अच्छे तरह से देख सकते हैं।
अब हम बात करते हैं एस्कैरिस के बारे में, जिसको कि हम राउंडवॉर्म भी बोलते हैं। तो ये अक्सर जो है वो 15 से 30 सेंटीमीटर लंबा हो सकता है। हम जब कभी भी इन्फेक्टेड वाटर या इन्फेक्टेड फूड लेते हैं तो उस केस में जो है एस्कैरिस होने का संभावना बढ़ जाता है, राउंडवॉर्म हम में हो जाता है। तो अब हमने बात कर ली राउंडवॉर्म्स के बारे में। अब बात करते हैं कि इसके Symptoms क्या-क्या हो सकते हैं। कि हमें एब्डोमिनल पेन, हमें पेट में दर्द महसूस होगा, ठीक है, नौसिया होगा, वोमिटिंग टाइप का महसूस होने लगेगा, डायरिया होने लगेगा, जिससे कि हमें बार-बार जो है वो टॉयलेट में जाने की ज़रूरत पड़ेगी। हम, हमें जो है ब्लड लॉस की कमी महसूस होगी, क्योंकि ये जो है ये एक parasite है, ये हमारे अंदर जब प्रवेश कर जाता है तो ये अपना सारा भोजन हमसे ही लेने का कोशिश करता है। इसके वजह से हमें जो है ब्लड लॉस का आ, सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से अनेमिया भी होता है। जब कभी ये इन्फेक्शन हो जाएगा तो हमें एपेटाइट, भूख नहीं लगेगी, लगेगा कि अब भूख तो है ही नहीं। जब कभी भी ये बहुत ही ज़्यादा सीरियस कंडीशन में पहुंच जाता है, जैसे एनल, एनल रीजन में जब कभी भी ईचिंग होने लगता है, तो हमें मेंटली हो या फिजिकली हो हमें डिस्टर्बेंस होता है। हमें हमेशा ऐसा ही लगता है कि हम फिजिकली या मेंटली स्ट्रेस्ड हैं। तो अब हमने बात कर ली Symptoms के बारे में। अब बात करेंगे कि एक्चुअली में albendazole करता क्या है इन सारे चीज़ों को सुधारने के लिए। तो चलिए आते देखते हैं albendazole के क्या-क्या यूजेज हैं, इसके मोड ऑफ एक्शंस क्या-क्या हैं, इसके हम कितने डोजेज हमें लेने चाहिए और albendazole को लेने के दौरान हमें क्या-क्या precautions रखने चाहिए। Albendazole का उपयोग हम राउंडवॉर्म से इन्फेक्टेड पर्सन के लिए भी करते हैं, Hookworm से रिलेटेड जो पर्सन है इन्फेक्टेड उनके लिए भी कर सकते हैं। Whipworm है उससे इन्फेक्टेड अगर कोई है तो उसके लिए भी हम albendazole जो है उसको प्रिस्क्राइब करेंगे। Tapeworm से इन्फेक्टेड है तो उनके लिए भी हम प्रिस्क्राइब, Tapeworm में जैसे कि सिस्टीसर्कोसिस या फिर टेनियासिस, इनको ट्रीट करने में भी हम इस दवाई का उपयोग करेंगे। या फिर किसी को मिक्स्ड इन्फेक्शन है तो उसको ट्रीट करने के लिए भी हम albendazole का प्रयोग करते हैं। अब बात करते हैं इसके mode of action के बारे में कि मतलब albendazole अगर हम किसी को देते हैं तो वो कैसे किसी भी Worm को जो है वो धराशायी करने में या फिर उससे ट्रीट करने में मदद करता है। Albendazole जो है वो ट्यूबलिन पॉलीमराइजेशन जो है उसको इनहिबिट करता है, that results in the loss of cytoplasmic microtubules. अब समझते हैं थोड़ी आसान भाषा में कि जब हम albendazole को देते हैं तो ये करता क्या है कि जो Worms है, ओके, उसके ग्लूकोज के ऑब्जॉर्बिंग कैपेसिटी को वो स्टॉप कर देता है। अगर कोई Worm शरीर के अंदर है तो उसको जीने के लिए ग्लूकोज चाहिए, एनर्जी के लिए ग्लूकोज चाहिए, तो वो क्या करता है ग्लूकोज को जो है सप्लाई स्टॉप कर देता है। तो फाइनली क्या होगा कि जो वो Worms है या कीड़ा है वो कमज़ोर हो जाएगा और अंत में वो मर जाएगा। ओके, सो अब बात करते हैं कि albendazole के कितने कितने डोजेस किसको लेने चाहिए।
तो अगर कोई पेशेंट दो साल से ज़्यादा का है, okay, if he is more than two years, तो क्या करेंगे कि 400 सौ एम जी टैबलेट albendazole का उनको देना है चौदह दिन में एक बार। कितने? चौदह दिन में एक बार। और ये साइकिल जो है वो तीन से चार बार चलेगी, ठीक है, मतलब तीन से चार सप्ताह। लेकिन अगर कोई बच्चा एक से दो साल का है तो उसका डोज कितना हो जाएगा, 400 सौ एम जी से 200 एम जी, आधा हो जाएगा। और वही चौदह दिनों में एक बार, तीन से चार साइकिल में। लेकिन अगर कोई जैसे Tapeworm से पीड़ित है, बहुत ही हायर इन्फेक्शन हो गया है, जैसे कि हाइडेटिड डिजीज़ है, तो उस केस में क्या करेंगे, 400 सौ एम जी का टैबलेट देंगे। वो दिन भर में दो बार दिया जाता है और कितने दिनों के लिए दिया जाता है, 28 दिनों के लिए। अब बात करते हैं स्पेशल precautions के बारे में कि albendazole लेने के दौरान हमें क्या-क्या स्पेशल प्रिकॉशन ले रखने चाहिए। तो जैसे कि कोई भी पेशेंट अगर लीवर का प्रॉब्लम है उनको, या किडनी का प्रॉब्लम है, या कोई महिला जो प्रेग्नेंट है, या फिर जिनको बोन मैरो डिप्रेशन है, तो उस केस में उनको albendazole देना तो है, लेकिन उनका फ्रीक्वेंसी और जो डोजेस का जो रेट है वो कम हो जाएगा। तो ये चीज़ ये चीज़ के लिए डॉक्टर से रिकमेंडेशन लेना बहुत ही ज़रूरी है। अब बात करते हैं कि वैसे कौन-कौन से precautions हैं या प्रिवेंशन हैं जिनको हमें करनी चाहिए ताकि हमें फ्यूचर में जो है वो वॉर्म डिजीज़ या वॉर्म से रिलेटेड डिजीज़ ना हो। जैसे कि हमें हमेशा हाइजीन मेंटेन करके रखना चाहिए, हमेशा क्लीन पानी पीना चाहिए। ओके, जब भी हम टॉयलेट जाते हैं या फिर खाना खाते हैं तो उसके बाद हमें हाथ धोनी चाहिए और हमेशा फुली कुक्ड, जो कि पूरा पका हुआ खाना है, उसे ही खाना चाहिए। और जो खाना पक गया हो तो उसको कवर करके रखना चाहिए। जब भी कभी हम वेजिटेबल्स या फ्रूट अगर हम खाते हैं तो उनको खाने से पहले उन सब फ्रूट्स या वेजिटेबल्स को क्लीन करना बहुत ही ज़रूरी है। तो अब हम बात करेंगे कि वैसे कौन-कौन से ब्रांड्स हैं जिनके नाम से albendazole मार्केट में उपलब्ध है। जैसे हम कुछ एग्जांपल्स हम ले लेते हैं, जैसे कि A B D four hundred M G के फॉर्म में टैबलेट आता है जो कि इंटास कंपनी बनाती है। बेंडेक्स के नाम से भी ये टैबलेट उपलब्ध है जो कि फोर एम जी के फॉर्म में आता है, जिसको सिप्ला बनाती है। अल्बेंडोल जो है वो फोर हंड्रेड एम जी के फॉर्म में आता है, टैबलेट फॉर्म में, जो कि माइक्रो लैब्स बनाती है, ठीक है। मिलीबेंड है, ये भी फोर हंड्रेड एम जी टैब के फॉर्म में आता है जो कि जेलेनमार्क नाम की कंपनी बनाती है। और भी बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो कि albendazole बनाती हैं, लेकिन इनमें से दो चार एग्जाम्पल हम लोगों ने देख लिया। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं इसी तरह के किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।